omshanti. 10 मार्च की श्रोता को स्वागत है। स्नेह और नवीनता की अथॉरिटी से समर्पित कराने वाले महान आत्मा भवा। विस्तार में चलेंगे। जो भी संपर्क में आए हैं, उन्हें ऐसा संबंध में लाओ जो संबंध में आते आते समर्पण बुद्धि हो जाए और कहें कि जो बाप ने कहा है वही सत्य है। ये कब पॉसिबल है? जब हम खुद ही उन बातों को फॉलो कर रहे हों और परमात्मा से कनेक्टेड हों। इसको कहते हैं समर्पण बुद्धि। फिर उनके प्रश्न समाप्त हो जाएंगे। सिर्फ ये नहीं कहो कि इन्होंने, इन्हों का ज्ञान अच्छा है। सिर्फ ये नहीं कहें कि इन्हों का ज्ञान अच्छा है। कुछ आते हैं, ज्ञान सुनते हैं और कहते हैं कि हाँ, इनका ज्ञान तो बड़ा अच्छा है, बड़ा अच्छा, बड़ा समझदार तरीके से समझाते हैं। नहीं, इतना नहीं, लेकिन ये नया ज्ञान है जो नई दुनिया लाएगा, ये आवाज़ हो तब कुंभकर्ण जागेंगे। क्योंकि हम ज़्यादातर ये समझते आए हैं कि जो शास्त्र हैं उनके द्वारा ही हम नई दुनिया में जाएंगे और साथ ही साथ स्वर्ग इस दुनिया में नहीं कहीं और है। लेकिन जब हमें समझ आएगा कि परमात्मा का दिया हुआ ज्ञान, कि परमात्मा आकर के इस धरती पर ज्ञान देंगे जो शास्त्रों में लिखा हुआ है किसी किसी, वो ज्ञान पाने से नई दुनिया बनती है और ये दुनिया जो नरक है वही स्वर्ग बन जाती है। ये अगर औरों को समझ आ जाए तो कुंभकर्ण जागेंगे। तो नवीनता की महानता द्वारा स्नेह और अथॉरिटी के बैलेंस से ऐसा समर्पित कराओ, तब कहेंगे माइक तैयार हुए। तो नवीनता क्या है और महानता क्या है? आत्माओं को स्नेह में बांधना, परमात्मा के स्नेह में, अपने स्नेह में नहीं, परमात्मा के स्नेह में बांध करके उनको परमात्मा के ज्ञान की गहराई को पकड़ने की शक्ति दिलवाना, तब जाकर के माइक तैयार होंगे। omshanti.